हेलो गाईज वेलकम बाग टू दे चानल और आज का जो यह वीडियो है यह कि होने वाला है यह वीडियो में इसलिए बना रही हूं कि अभी चानल पर किसीरे बच्चे ने कमेंट किया कि दीदी अगर आपके पास क्लास नाइन के एक्जाम होने वाला है तो सब बच्चों को पता चलना चाहिए आप इस वीडियो को बहुत ध्यान से देखो क्योंकि थोड़ा सा जल्दी में बना रही हूं तो कुछ-कुछ असा लग सकता है कि मैं जल्दबाजी में हूं बट क्योंकि ज्यादा टाइम नहीं है और आप लोगों को वीडियो भी देना है एडिटिंग भी करनी है टाइम तो मैं थोड़ा जल्दी जल्दी बोलूंगी और आपको बहुत ध्यान से वीडियो देखना है और समझना है अगर उस तभी कोई डाउट आ रहा हो तो जरूर इसको पूछ लेना पेपर मनी वह इन्वेंटेड इन कहां मतलब कि कहां पेपर मनी को इन्वेंट किया गया था तो वो जगह थी चाइना स्पेसिलाइजेशन मीन्स पीपल बिकम मोर डैश जब स्पेसिलाइजेशन को क्या मतलब होता है कि जो लोग है वो और स्किल्ड बनते जा रहे हैं मनी मस्ट बी ईजली रेप्रड्यूज बई पीपल और शुड बी डैश रिलेटिवली स्कार्ड जो मनी है वो लोगों के दोवारा इसली रेप्रड्यूज भी होनी चाहिए और वो थोड़ी सी मार्केट में कम भी होनी चाहिए क्योंकि अगर वो जादा हो जाएगी तो अलग दिक्कत है और अगर इन सब के आपको एक्स्प्रेनेशन चाहिए तो मेरे चैनल पर आपको देख सकते हैं डाश is the process of defining goals and developing a plan क्या ऐसा process होता है जिसमें हम goals को define करते हैं और एक plan बनाते हैं उसको बोला जाता है financial planning डाश is the total income from the sources of income हमारे जितने भी इनकम के sources होते हैं उसकी जो total income होती है उसे हम कहते है gross income money you spend on your need and wants is called money जिसको हम अपने खर्चों सब्सक्राइब होती है उसको spend कर देते हैं उसको क्या बोलो जाते हैं उनको बोलते हैं खर्चे that is expenses our dash is a place where someone can deposit money for saving safe keeping and withdraw it when necessary bank एक ऐसी जगा होती है जहां पर अपना पैसा deposit कर सकते हो उसको safe रख सकते हो उसको withdraw कर सकते हो dash is keeping aside a part of the money you earn for future needs हम saving को वो चीज कहते हैं saving वो चीज होती है जहां पर हम जितना भी हमने money earn कि होते हैं उसका कुछ पार्ट हम लोग बचाते हैं और इसको future needs में यूज करते हैं इन बजट टेबल अंडर फिक्स टेबल expenses डाश सुट भी first items which will help us to save money जब हम बजट टेबल बनाते हैं तो जो फिक्स टेबल में रखना है अब हम आगे चलते हैं what is the correct full form of pin पिन का correct full form क्या होता है यह question मुझे ऐसा लग रहे है कि आ सकता है आपको चार option दिये जाएंगे और आप यह question पूछा जा सकता है तो इसका full form होता है correct आपको याद रखना है पॉर्सनल ऐइंटिफिकेशन नंबर 11 इन इंशन टाइम metal coins वह made of precious metal मतलब जो इंशन टाइम ता metal जो coins से वह कैसे बना जाते थे precious metal से गाइस अगर आपने तक वीडियो को लाइक नहीं करा तो इसको कर दो आगे हम लोग आगे अभी 30 questions और बचे हुए जिनको हम discuss करने वाले तो वीडियो को पूरा देखो तभी आपकी प्रप्रेशन जो है वह अच्छी हो पाएगी ट्वेल्थ क्वेस्टन है हमारा specialization means people become यह तो दुबारा आ गया कि specialization से लोग और skilled हो जाते हैं money brings dash and organization to our economy money से क्या आता है simplicity आती है and organization आता है तो अभी तो simplicity है fill in the blanks में आपके exam में organization भी हो सकता है या फिर दोनों भी हो सकता है तो आपको ध्यान रखना है being on time for work is a kind of dash for life अगर आप time पर रहते हैं कोई भी काम करने में तो यह आपकी life में एक value है dash are fees placed on income property और goods to support government program जो भी आप government program के लिए जो आपका जो फीस होता है अपने income से अपने property से अपने goods से जो government को support करने के लिए देते हो तो वो क्या होता है वो होते है टेक्सेज डास expenses have set amount and are exact amount incurred every time not depending on consumption or usage जो fixed expenses होते हैं हमारे वो कितने भी टाइम पर जो हम अगर देख लें तो वह सेम ही रहते हैं वो इधर दो नहीं होते हैं इंडिया वास फर्स्ट बांकिंग इंस्टिऊश्ट इंडिया में कौन जा था बैंक ऑफ बिंगोल यह क्वेशन भी आपसे पूचह जा सकता है कि बैंक ऑफ बिंगोल कभ एस्टेबलेश हुआ तो यह वाले चीज़े इसको आप ध्यान रखेंगे डाश मीं सेविग बिफ इस देवेस्मेंट ऑफ फिक्स्ट अमाउंट इन एनी ऑफ दफिक्स्ट एसेट एट रेगुलर इंटेटरवल जो एसाइप होता है इसका फुल फर्म आपको प्की बुक में मिलेगा इसको देखो इसको सर्च करो है ना अपनी बुक में देखो सब चीज में तो मैं नहीं बत है तो इंप्रूब आवर बजट कंचोल वी मस्ट डू डश एवरी मंथ हम अपने बजट कंचोल करने के लिए क्या करते हैं हम रिव्यू करते हैं ठीक है डश वोज यूज़ इस मनी अर्ली सुसाइटी इन यूरॉप यूरॉप में अर्ली सुसाइटी मनी के तौर पर किसक करें तो जो डिविजन अफ लेबर है वो काफी कम होता था अगर हम आज की बात करें तो ज्यादा हो गया है चलो आगे आते हैं विच ऑफ दू फॉलोइंग इस वान अफ दे क्यारेक्टरिस्टिक्स ऑफ मनी तो कुछ ज्यादा ऑप्शिंस हैं में नहीं दे रखें बट अ तो मतलब आप इसको द्यान से रखो पढ़ लो पीपल डिफाइन डिफरेंटली डिपेंडिंग डिपेंडिंग अपॉन डियर डैश पीपल लोग जो है कुछ लोगों की देखो मेरी कोई चीज हो सकती है कि वो मेरी इच्छा हो दूसरे की बंदे की वो जरूरत हो सकती है तो उसको हम किसकी तरह पर एक तरीकी से डिफाइन करते हैं जो उसकी वैली होती है हमारे लिए डाश इस देट्रू इंक्रीज इंड़ अमांट ऑफ वेल्थ अगर हम देखें कि अमांट जो हमारा वेल्थ का जो अमांट होता है वह बढ़ता है तो क्या है इंकम इंकम वो इंक्रीज होता है डाश कैन भी चेंज ड्यू तो सम रीजन लाइक यूशेज कन अभी मैने आपको बताया था कि एक्जाक्ट अमांट एफ एक्सपैंसे जो उते हैं उनको पूला जाता है फिक्ज एक्सपैंसे अब जो ऐसेग्स होते हैं जो कि यू से जाफिर कंजुशु होता है उसी को अगर आप भरते हो तभी आप अपने अकाउंट में अपने बैंक अकाउंट में जो पैसे हैं उसको डिपॉसिट कर सकते हो तो यह क्वेशन आप से पूझा जा सकता है कि कौन से बढ़नी होती है ठीक है क्या चीज है जो आपको मनी आपकी मनी को ग्रो करती है और जितना भी पैसा आपने सेफ किया होता है उसको इंक्रीज करती है तो उसको बोलते हैं इंट्रस्ट शॉट टर्म इनवेस्मेंट इस नोन अस पेकुलेशन जो छोटे चोटे टर्म के लिए आप इनवेस्ट करते हो उसको बूल जाता है स्पेकुलेशन स्पेकुलेशन का मतलब वैसे गैस करना भी होता है बजुटिंग helps you prevent reckless- बजट अगर आप बनाते हो तो इसके लिए आप फाल्तु कर्चे नहीं करोगे सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें तो भी आपको मतलब बहुत जादा हो जाएगा तो वहीं कि आपको क्या करना है जो पूछाएगे कि जो आप मेटल के जो क्वाइन होते जब पर पिक्चर का स्टाम्प लगाते तो उस प्रसेस को क्या बोला जाता है तो उसको बोलते हैं मेंटिंग रेड इंडियन प्रवाइट डेश फॉर ट्रेड विद ये आपका चाप्टर जो है यह उसी में से बिल्कुल लाइन है जहां पर हम लोगों ने डिसकास भी किया यह अपने वीडियो में कि रेड इंडियन ये उरॉपियंज को फॉर प्रवाइड करते थे अभी थोड़े देर पहले ही आपको मैंने बताया था एक तो वही पर ये भी था बट अगर मालो जैसी वही क्वेशन आया है तो अगर आपने क्वेशन को भी ध्यान से पढ़ा है तो दो तेन अंसर होते हैं कि उसी में से मिल जाते हैं तो यहां पर आएगा डिविजबल अब आजाते हैं डैश और सिंपली ब्ली व्लीव और या होता है वेलिव जहें वहापके लाइफ में सिंपली कुछ बेर्स होते हैं कुछ प्राक्टिस होती हैं डिदक्शन और अमॉंट सब्स्ट्राक्टथर फ्रम ग्राउस पे विछ रिजल्स बेड नेट पे जो भी अब ध्यान से कर लेना ठीक है जो अगर कुछ निमारिकल वाले क्वेस्चन उनको भी आप ध्यान से कर लेना क्योंकि अभी वो चाप्टर मैंने नहीं पढ़ाएं और अभी उसको हम डिसकस भी नहीं करेंगे अगर आपने नहीं भी किया है बट कोई फॉर्मिला हो तो उसको आप अपना देख लेना उसको याद कर लेना था कि जब आप से क्वेश्चन पूचिज है तो आपको ऐसा ना लगी कि मुझे नहीं आ रहा है डाश गिव्ज आस रिकॉर्ड अफ और टांजेक्शन आपने किया होता है उसको आप सो कहां से पता चलता है बजट से डाश इस इस पेड ऑन ओरिजिनल प्रिंसिपल और ऑन दी अक्यूमिलेटेट पास्ट इंट्रेस्ट एक मिनिट जो पहला वाला क्वेश्चन था थर्टी फिफ्ट वह पास्गों कि पास्गुक से हमें वह रिकॉर्ड मिलता है जिसमें हमें ट्रांजेक्शन का पता चलता है और क्या अरिजिनल प्रिंसिपल होता है जो होता है इंट्रेस्ट वह मिलता है यह उपर वाला यह थोड़ा सा दिखने में थोड़ा सा आपको गलती कर दी गई है यह टाइपिंग मिस्टेक है ठीक है डाश इन इन्वेस्मेंट ऑफ फर शॉटर पीरियर्ट तो गेट सम रिटेंग इसको हम लोग क्या बोलते हैं इन्वेस्मेंट होते हैं चोटे चोटे टाइम पीरिट के लिए इसका अंसर बजट यहां पर दे रखाई स्पाक्यूलेशन आएगा क्या हमने वह आगी भी पढ़ा था तो हम ध्यान है इसलिए हम गलती नहीं करेंगे ताकि भले इसमें गलत क्या है